आदाब नाजरीन, वादे के मुताबिक एक बार फिर हाजिर हूँ मैं कशफी शमाइल, आप सभी के साथ आपका मनपसंद प्रोग्राम गुफ्तगू लेकर। इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आपकी मुलाकात करवाते हैं उन अजीम शख्सियात से जिन्होंने अजीम तरीन बनने के लिए ज़िंदगी के कई ऐसे पड़ावों को पार किया जो आसान नहीं थे। उन्हीं मारूफ हस्ती से आज हम आपके लिए एक नगीना ढूंढ कर लाए हैं जिनके नाम से हम सभी वाकिफ़ हैं। इससे पहले कि हम आपसे उनका तारुफ कराएं, मैं जिगर मुरादाबादी का एक शेर उन्हें नज़र करती हूँ। अपना ज़माना आप बनाते हैं अहले दिल, अपना ज़माना आप बनाते हैं अहले दिल, हम वो नहीं कि जिनको ज़माना बना गया। जी हाँ, हमारे आज के मेहमान और गुफ्तगू की ज़ीनत अदाकार अवतार गिल हैं। तो आइए नाजरीन, तारुफ कराते हैं आपका अवतार गिल साहब से। अवतार जी, दिली इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में आपका।
नमस्कार, आदाब।
तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं नुक्कड़ से कि आपने जो दूरदर्शन पे इतना मकबूल प्रोग्राम था नुक्कड़, उसके बारे में बताएं तो कैसा था एक्सपीरियंस, कैसी है उसकी खूबसूरत यादें? हालांकि काफ़ी साल हो चुका है सीरियल को, इस प्रोग्राम को।
जी हाँ, ये शुरुआत हुई थी इसकी 86 में और उस वक्त दूरदर्शन के तेरह तेरह एपिसोड मिलते थे, तो तीन बार मिले थे, तेरह फिर तेरह फिर तेरह। और ये अपने ज़माने का बहुत ही कामयाब सीरियल था और यहीं से मेरी पहचान बनी थी कादर भाई के नाम से। और आज करीब पौने तीन सौ फिल्में करने के बाद भी बहुत ज़्यादा लोग मुझे कादर भाई के नाम से ही जानते हैं। सोमवार रात को नौ बजे आता था और यकीन मानिए कि बम्बई की सड़कों पे नौ बजे ट्रैफिक नहीं होता था।
क्या बात है।
क्योंकि लोग इसे मिस नहीं करना चाहते थे, इसे देखते थे और ये इतना मकबूल हुआ था अपने ज़माने में। और बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने, बड़े इत्मीनान से शूटिंग करते थे, एक एपिसोड की तीन दिन में शूटिंग करते थे और ज़्यादा कोई काम था नहीं, तो जिस तरह नौकरी होती है घर से स्टूडियो, स्टूडियो से घर आ जाते थे। और बहुत सारी यादें हैं उनके साथ, बहुत सारे दोस्त हैं जो अब नहीं रहे, कुछ एक बाकी हैं।
जी।
बेस्ट पीरियड था मैं कह सकता हूँ।
एक्टिंग का जुनून आपको बाद में हुआ कि शुरू से था? क्योंकि मैंने ऐसा सुना कि आप पहले रेसलर बनना चाहते थे, एक्टिंग का आगाज़ कैसे हुआ?
हाँ, वो रेसलर इसलिए बनना चाहा, वो स्कूल की बात है, मेरे बचपन के हीरो दारा सिंह थे, तो मैं उनकी कुश्तियाँ बहुत देखता था, तो मैं चाहता था कि मैं भी उन जैसा बनूं।
मैंने कोशिश भी की लेकिन मेरा शरीर वैसा नहीं बन पाया, तो मैंने ख्याल छोड़ दिया, समझ में आ गई बात मुझे। फिर कॉलेज में आके मुझे ये एक्टिंग का कीड़ा काटा जिसे कहते हैं, ये कुछ 72 की बात है, तब जाके मुझे एक्टिंग का शौक़ हुआ और मैंने कॉलेज के ड्रामों में हिस्सा लेना शुरू किया, वन एक्ट प्लेस में, वहाँ से शुरुआत हुई।
एक्टिंग में अगर बात की जाए फ़िल्मों की, ड्रामों की या फिर सीरियल्स की, तो कौन सा ज़्यादा चैलेंजिंग होता है, टफ कौन सा होता है?
देखिए, ये तीन मीडियम है, एक सिनेमा है, एक टेलीविज़न है, एक थिएटर है। सिनेमा जो है वो डायरेक्टर का मीडियम है, जो डायरेक्टर सोचता है, जो डायरेक्टर चाहता है, वही वो दर्शकों को दिखाता है। और जो टेलीविज़न है वो राइटर का मीडियम है, जितना अच्छा वो लिखेगा उतना अच्छा लोग उसको देखेंगे, एंजॉय करेंगे। जो थिएटर है वो एक्टर का मीडियम है, वो एक बार पर्दा उठ गया तो फिर कट नहीं है, फिर आपके और जनता के बीच में कोई नहीं है। तो दो घंटे का प्ले है या डेढ़ घंटे का, वो आपको संभालना है, भूल गए तो कैसे करना है, गलती हो गई तो कोई बात नहीं, लेकिन दर्शकों को पता नहीं लगना चाहिए कि आपसे मिस्टेक हुई है।
कभी ऐसा हुआ है कि आप कोई डायलॉग भूले या कोई ऐसी गलती हुई?
बहुत बार, बहुत बार, तकरीबन हर एक्टर भूलता है, क्योंकि लाइव शो है, हम लोग कोई मशीन तो है नहीं। लेकिन बड़ी बात ये होती है कि पता नहीं लगना चाहिए कि आप भूल गए हैं।
कैसे संभालते हैं?
बस ये धीरे धीरे एक्सपीरियंस करते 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 आदमी सीख ही जाता है।
स्टार किड्स की अगर बात की जाए तो ऐसे बहुत से स्टार किड्स हैं जो कि घर बैठे हुए हैं, तो एक्टर बनने के लिए स्टार किड होना ज़रूरी है कि आपको कि आपके माँ बाप का डंका चल रहा है तो आप मशहूर हो गए, या फिर कोई भी इंसान जो एक्टिंग जिसको अच्छी आती है वो बन सकता है?
देखिए, स्टार किड्स होना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर ज़्यादा लोग देखेंगे तो वो एक्टर हैं जो स्टार किड नहीं है। स्टार किड होने से आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, पहली बार एक बार आप लॉन्च हो जाएंगे, उसके बाद अगर आप में दम होगा, आप में बात होगी, आप में टैलेंट होगा तो ही आप टिक पाएंगे, नहीं तो नहीं टिक पाएंगे। अब देखिए, राज कपूर साहब ने राम तेरी गंगा मैली बनाई राजीव कपूर साहब को लेके, और पिक्चर बहुत हिट भी रही, लेकिन उसके बावजूद राजीव कपूर जी आगे उस तरह कामयाब नहीं हो पाए। मनोज कुमार साहब के दोनों बेटे थे, वो नहीं चल पाए।
जी।
तो ये ऐसा नहीं है कि आप स्टार किड है तो आपका हो जाएगा कुछ। तो इसमें ज़रूरी है कि आपके अंदर कितना टैलेंट है और आप कितना प्रूव करते हैं उसके ऊपर है।
एक अच्छा एक्टर बनने के लिए क्या क्या खूबियाँ होनी चाहिए? या मैं आपसे पूछूं कि आप में क्या खूबियाँ हैं?
मुझे अपनी खूबियों का तो पता नहीं, लेकिन मैं इतने सालों से काम कर रहा हूँ तो मुझे लगता है कि सबसे पहली जो खूबी है वो तो चाहिए कि आप फोकस होने चाहिए।
आप में जुनून होना चाहिए, आप में पागलपन होना चाहिए, तभी आप एक्टर बन सकते हैं। आपका वन ट्रैक सिंगल ट्रैक होना चाहिए, मैडनेस होनी चाहिए उसमें। उसके बाद आपकी मेहनत, उसके बाद आपका कॉन्फिडेंस, उसके बाद आपका फेलियर को बर्दाश्त करने का आपका जज्बा कि लोग आपको गिरा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, उठ रहे हैं, फिर वो, और उसके बाद आपकी सीखने की शक्ति कितनी है। क्योंकि एक क्लास में बीस लड़के होते हैं या पचास लड़के होते हैं, लेकिन फर्स्ट तो एक ही आता है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी तेज़ी से सीखते हैं, कितना सीखते हैं, कितना उसमें ग्रास्प करते हैं, तो वो चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये मेहनत, टैलेंट, हार्ड वर्क, फोकस, जुनून, ये सारा बहुत ज़रूरी है।
फेलियर तो आपकी भी लाइफ में कभी आया ही होगा, तो आपने कैसे हैंडल किया?
फेलियर तो ज़िंदगी का हिस्सा है, आई नहीं आती रहेगी, ये बार बार आती रहेगी। उस वक्त तकलीफ़ होती है, दिल दुखता है, आदमी रोता है, अकेला होता है, डिप्रेस होता है, पर उसके साथ फिर लड़ना पड़ता है, फिर दोबारा खड़ा होना पड़ता है, और वो भी आपको ज़िंदगी खुद ही सिखाती है।
अगर जैसे कोई फ़िल्म में पिट जाए तो उस टाइम मतलब कैसी फीलिंग आती है कि छोड़ो अब नहीं करना?
हाँ, ये फीलिंग आती है, बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत अकेला महसूस करता है कि दुनिया में मेरा कोई नहीं है और मुझसे कोई प्यार नहीं करता और मुझसे कोई मिलना नहीं चाहता, मुझे कोई काम नहीं देना चाहता और मैं बिल्कुल यूज़लेस हूँ। ये सारी बातें होती हैं। आम नॉर्मल जो आदमी फील करता है वो एक्टर्स भी वही फील करते हैं, लेकिन उसके बावजूद लड़के फिर दोबारा खड़ा होना पड़ता है।
अब इसका उल्टा सवाल पूछती हूँ, कामयाबी को आप कैसे हैंडल करते हैं?
जी। कामयाबी मैं समझता हूँ कि मैंने कोई ऐसी बहुत बड़ी कामयाबी देखी ही नहीं है। कामयाबी तो हीरोज़ होते हैं, हीरोइंस होती हैं, या कुछ हमारे गिने चुने किरदार हैं, कैरेक्टर एक्टर्स हैं, अमरीश पुरी साहब थे, डैनी साहब हैं, तो ऐसे कुछ लोग हैं, प्राण साहब थे, जिन्होंने बहुत कामयाबी देखी और इस सक्सेस को हैंडल भी किया, जो बहुत मुश्किल है। आप इस इंडस्ट्री में एक और बड़ी कमाल की चीज़ है, अगर आप कामयाब होते हैं तो पागल हो जाते हैं, फेलियर होते हैं तो पागल हो जाते हैं। लोगों से ना कामयाबी हैंडल होती है ना फेलियर हैंडल होता है। Either way you go mad, because our line is like a roller coaster, कब नीचे गए कब ऊपर गए पता नहीं है। तो ये बैलेंस रखना बड़ा मुश्किल काम है।
नहीं, टीवी इंडस्ट्री में काफ़ी आप बैलेंस्ड एक्टर की श्रेणी में आते हैं।
ठीक है, मैं कहता हूँ कि खुदा मेहरबान तो गधा पहलवान, अपने बारे में तो यही कहता हूँ, उसकी इनायत है, करम है उसका।
मेरा सवाल आपसे ये है कि इतने सारे जो आपने रोल्स किए, इसमें से आपका पसंदीदा कौन सा? खैर पौने तीन सौ फिल्में और इतने सारे सीरियल्स, तो थोड़ा तो ट्रिकी क्वेश्चन है ही कि आपका फेवरेट रोल कौन सा था?
देखिए, ये इस तरह से किसी पिन पॉइंट करना एक रोल को तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जैसे फ़िल्में मुझे कुछ एक पसंद हैं, मुझे अपनी आशिकी फ़िल्म बड़ी पसंद थी, दिल है कि मानता नहीं बहुत पसंद थी, फिर आपकी सड़क बहुत पसंद थी, रंगीला बहुत पसंद मुझे, और इसी तरह से सीरियल में नुक्कड़ बहुत पसंद है। और जी टीवी का पहला डेली सोप आया था तारा, उसमें मैं मेन सेंट्रल विलन कैरेक्टर था विलन का, जो चार साढ़े चार साल साढ़े चार साल चला, वो मुझे बहुत पसंद है।
जी।
एक सीरियल और था, एल चैनल आता था जी टीवी का ही, जो चला नहीं था, फिर बंद हो गया था दो तीन साल में। उसमें मेरा एक बहुत ही बेहतरीन काम था, एक शतरंज करके सीरियल था, वो था। फिर इसके अलावा दूरदर्शन पे मैंने एहसास सीरियल किया, एक एक पापा किया मैंने, तो बहुत सारे सीरियल किए। तो किसी एक को पिन पॉइंट करना ज़रा थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
नेगेटिव रोल्स करने में आपको ज़्यादा अच्छा लगता है पॉजिटिव? मैंने आपकी एक फ़िल्म देखी थी हवा, जिसमें आप नेगेटिव में थे, थोड़ा नेगेटिव रोल था।
नहीं, नेगेटिव रोल्स मैंने ज़्यादा किए हैं, नेगेटिव ज़्यादा किए हैं क्योंकि मेरी शक्ल कोई हीरो जैसी है नहीं, ना मैं बहुत हैंडसम दिखता हूँ।
जी।
और ये मुझे शुरू में पता लग गया था कि मुझे हीरो कोई नहीं लेगा। मैं शीशा कहते हैं ना, झूठ नहीं बोलता, तो मैंने शीशे में देख के समझ गया था कि ये टेढ़ी मेढ़ी शक्ल है जो, इसको लोग हीरो तो बनाने से रहे, तो क्यों ना विलन बन जाओ। तो विलन बन गया और उसके रोल ज़्यादा मिलने लगे एक के बाद एक। और मैंने तकरीबन पौने तीन सौ में से मुझे लगता है कि कम से कम डेढ़ सौ फिल्में एज ए विलन ही की होंगी ये शायद। तो विलन एंजॉय करता हूँ करना।
हीरो बनने के लिए एक्टर होना ज़रूरी है, एक्टर होने के लिए हीरो होना ज़रूरी है, ये बताइए पहले।
देखिए, पहले जब हीरो बनने के लिए होता था कि उस टाइम पे ऐसा होता था कि आदमी खूबसूरत होना चाहिए, ऊंचा होना चाहिए, अच्छा जिस्म होना चाहिए, उसकी जुल्फ़ें माथे पे गिरनी चाहिए, ये पुराने ज़माने की बात होती थी। लेकिन आज की डेट में ऐसा नहीं है। आज की डेट में अगर आप टैलेंट हैं तो कोई भी हीरो बन सकता है। आज देखिए नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब हीरो बने हैं, इरफान खान साहब हीरो बने हैं, ये टैलेंट के बेस पे बने हैं। अब वो क्राइटेरिया नहीं रह गया कि आप खूबसूरत होने चाहिए, जो धर्म जी के टाइम पे था या विनोद जी के टाइम पे था या जितेंद्र साहब के टाइम पे था, देवानंद साहब थे, शशि कपूर थे, शम्मी कपूर थे। उस ज़माने में ऐसा होता था कि हीरो खूबसूरत ऊंचा लंबा होना चाहिए।
तो यानी अभी पूरा पूरा चांस है कि आप हीरो बन सकते हैं।
<laughs> देखिए, मैंने कहा ना, मुझे कोई गलतफहमी नहीं है और मैं रोज़ शीशा देखता हूँ और मुझे पता है मेरी औकात क्या है।
अरे नहीं, अगर आज आप एक्टर नहीं होते तो आप क्या होते? रेसलर होते?
देखिए, मैंने पहले रेसलर बनने की कोशिश की स्कूल के टाइम पे, तो मैं नहीं बन पाया। फिर जब मैंने मैट्रिक पास की तो मैं एयरफोर्स में जाना चाहता था, पर मेरी माताजी थी, उन्होंने इस बात का विरोध किया।
अच्छा।
उन्होंने कहा मेरे कौन सा पाँच सात बेटे हैं, मेरे दो बेटे हैं, मैं नहीं जाने दूंगी तुम्हें। तो उन्होंने रोक दिया और वो उम्र भी कच्ची सी उम्र थी, सोलह सत्रह साल की, तो हम उनकी बात मान गए, वरना मैं एयरफोर्स में जाना चाहता था। तो शायद अगर मैं चला गया होता तो एयरफोर्स में होता।
एयरफोर्स में आप होते तो फिर आपका जो ड्रीम रोल है वो क्या था, और तो आप ड्रीम रोल कर पाते या नहीं कर पाते अगर आप एयरफोर्स में जाते तो?
नहीं, एयरफोर्स में ज़्यादा तो मुझे तो यही था कि भाई मुझे फाइटर प्लेन उड़ाना है और मुझे बड़ा अफसर बनना है और मैं देश के लिए करूँगा और ये करूँगा, क्योंकि उस ज़माने में हम बचपन में सुनते थे चाइना वार हुई है, ये हुई है, पाकिस्तान वार हुई है, दो हो चुकी थी, तो हमको भी था कि हमको वॉर करनी है, तो उस वक्त दिमाग थोड़ा कच्चा था।
एयरफोर्स में आपका ये ड्रीम रोल था। और फिल्मों में कौन सा है?
हाँ। फिल्मों में तो एक्टिंग में तो ऐसा है कि कोई अंत ही नहीं है, आप करते जाइए करते जाइए, कोई है ही नहीं।
या एक्टिंग बोले, एक्टिंग में कौन सा आपका?
आप जब भी आपको लगे कि मेरा ड्रीम रोल मैंने कर लिया तो ड्रीम रोल दूसरा सामने खड़ा हो जाता है, तो आपकी वो जो है मंजिल वो आगे आगे आपसे चलती है।
तो ऐसा कोई रोल जो आपके जहन में कि ये मुझे करना ही है लाइफ में, भले एक बार करना हो बट मुझे करना है?
जब मैंने कई बार कहा है, आगे भी आज फिर दोहरा देता हूँ। एक फिल्म आई थी सर।
जी।
हाँ, उसमें अतुल अग्निहोत्री और पूजा भट्ट थे, नसीरुद्दीन शाह थे, परेश रावल थे और मैंने भी एक रोल किया था नसीर के दोस्त का। उसमें जो रोल परेश रावल ने किया था वो मेरे जहन में कहीं रहता है। वो मुझे बहुत पसंद था कि मुझे कभी ऐसा रोल मिले कि जो डॉन है, जिससे पूरा शहर डरता है, लेकिन वो अंदर से कितना ह्यूमन है, अपने बच्चों से कितना प्यार करता है और बच्चों से कितना डरता है, और बिल्कुल और अकेले में रोता भी है, इतना वो सॉफ्ट है अंदर से, लेकिन ऊपर से डॉन है शहर का और सब लोग डरते हैं। तो मतलब बाहर से स्ट्रांग दिखने वाला आदमी और अंदर से बिल्कुल नरम दिल वाला आदमी, ऐसा कोई रोल मैं इमोशनल करना चाहता हूँ।
चलिए, मैं दुआ करूँगी कि ये रोल आपको जल्दी मिले। अच्छा, मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ कि जो आज की नस्ल आ रही है, जो जनरेशन है, वो टेक्निकली ज़्यादा साउंड है क्योंकि टेक्नोलॉजीज़ इतनी ज़्यादा इम्प्रूव हो रही हैं, तो एक बतौर एक्टर टेक्निकल होना ज़्यादा अच्छा है कि एक्टिंग उससे ज़्यादा अच्छी आनी चाहिए?
शुक्रिया।
क्योंकि बहुत सी चीज़ें हम मशीनों पर ही सही कर लेते हैं, जैसे आवाज़ को एनहांस करना हुआ, या फिर एक्टिंग में भी अगर आपकी शक्ल सूरत नहीं ठीक है तो आप उसमें फ़िल्टर लगा के फेयर कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है कि बतौर एक्टिंग ज़्यादा सही है या फिर टेक्निकली साउंड होना ज़्यादा बेटर है?
देखिए, जो आज की जनरेशन आई है वो बहुत ही होशियार, बहुत ही तेज़, बहुत ही इंटेलिजेंट है और बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग भी है। और मैं तो बहुत इम्प्रेस हूँ इस जनरेशन से, क्योंकि जिस चीज़ को हमने एक साल में सीखा ये एक महीने में सीख जाती है, ये इतनी तेज़ है। हमने टेक्निक करते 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 सीखा था, तो ये टेक्निक इनको ऑलरेडी पता है। बाकी एक्टिंग का जैसे मैंने अभी कहा था, ये तो करते करते आएगी एक्सपीरियंस के साथ। इसके लिए ऐसा कोई फील्ड नहीं है कि आपने ये पढ़ लिया तो आपको आ जाएगी आ जाएगी। ये आप 80 साल की उम्र में भी नहीं कह सकते कि मुझे एक्टिंग आ गई है, मैंने सीख लिया है।
जब आपको ऐसा लगेगा, तब आप ऐसा कोई काम देखेंगे तो आपको लगेगा यार इसके सामने तो मुझे कुछ भी नहीं आता।
लेकिन आपके टाइम में जो आप लोग जैसे एक सीन करते थे, तीन तीन चार चार दिन शूट्स होते थे। आज का यूथ इतना वक्त नहीं देता क्योंकि एक ही एक्टर आपको कई चैनल्स पर डिफरेंट सीरियल्स करते हुए दिखते हैं। तो
नहीं, वो वो क्या है देखिए, ऐसा नहीं है। ये जहाँ तक टेलीविज़न की आप बात कर रहे हैं वहाँ तो टाइम फिक्स होता है तो उनको भी करना पड़ता है।
जी।
वो एक एक दिन में जब करना होता है तो तीन तीन चार चार छः छः सीन भी करते हैं, क्योंकि उसका तो स्लॉट फिक्स है कि फ़लाने दिन नौ बजे आएगा तो आएगा, आपको तैयार करके भेजना है, चाहे आप ज़िंदा रहे या मर जाए, उनका ये हिसाब किताब है। फिल्मों में ऐसा नहीं होता। फिल्मों में जमा टिका के काम होता है कि एक दिन में एक सीन हुआ तो ठीक है, नहीं तो ये सीन कल करेंगे।
अच्छा।
तो वो फिल्मों की अलग बात है, टेलीविज़न की अलग बात है। फिल्मों में इनफैक्ट अभी ज़्यादा एक्टर्स टाइम देते हैं, क्योंकि आजकल के एक्टर्स एक ही फिल्म करते हैं एक टाइम पे। हम हमारे ज़माने में हमने 25-30 फिल्में एक साथ करते थे। ये चार दिन इसकी शूटिंग की, चार दिन दूसरी की की, चार दिन तीसरी की की, चार दिन चौथे की, तो हर एक्टर के पास 25, 30, 35, 40 फिल्में होती थी। आज की डेट में एक्टर जो हीरो एक ही पिक्चर करता है।
इतने डायलॉग्स याद कैसे करते हैं आप लोग?
ये तो अब नहीं करेंगे तो रोज़ी रोटी कैसे चलेगी? रोज़ी रोटी है ये। जब आदमी को रोज़ी रोटी होती है तो फिर वो सब आ भी जाता है और करना भी पड़ता है।
आपका फेवरेट एक्टर कौन रहा है अब तक? आप तो खुद ही वैसे सबके फेवरेट हैं, लेकिन मैं फेवरेट एक्टर से पूछ रही हूँ कि इसका फेवरेट एक्टर कौन है?
देखिए, मेरे जो फेवरेट एक्टर हैं वो इस वक्त फिल्मों में काम नहीं कर रहे, वो बहुत ही बुज़ुर्ग हो चुके हैं, बहुत सीनियर हो चुके हैं। उनका नाम है दिलीप साहब, दिलीप कुमार साहब।
जी।
मेरे हिसाब से हिंदुस्तान ने आज तक उनसे बड़ा एक्टर नहीं दिया है। मतलब सिनेमा को मैं समझता हूँ आज तकरीबन 115 साल हो गए होंगे शायद। मुझे लगता है 115 साल में सबसे बड़ा एक्टर इस मुल्क ने जो दिया है उसका नाम है दिलीप कुमार, और मैं उनका भक्त हूँ।
आपने कोई फ़िल्में भी की उनके साथ?
मैंने उनके साथ एक तो उनकी आखिरी फिल्म थी 98 में आई थी वो, उसका नाम था किला, वो की थी मैंने। और एक फिल्म मशाल में मैंने छोटा सा रोल किया था उनके साथ, और एक और फिल्म थी आग का दरिया जो कभी रिलीज़ नहीं हुई। तो मैंने उनके साथ तीन फिल्मों में काम किया, जो मेरे अल्टीमेट ख्वाहिश थी मेरी कि मैं इनके साथ काम करूं, इनके साथ खड़ा रहूं। फिर मैंने उनके साथ काम भी किया, उनके साथ उठा बैठा भी, उनसे बातें भी की, और मैं अपने आप को लकी समझता हूँ। उनको छुआ भी मैंने, महसूस भी किया, और उन्होंने बहुत प्यार दिया मुझे और बहुत कुछ सीखा उनसे मैंने।
जब आप दिलीप साहब से मिले सेट पर, जब आपको पता चला कि आपको उनके साथ फ़िल्म करनी है, तो उस टाइम घबराहट हो रही थी दिल में कि इतने बड़े एक्टर के साथ?
घबराहट का मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, मैं सारी रात सोया नहीं था।
ओह गॉड।
और मैंने अलार्म लगाया हुआ तो उन दिनों छोटा अलार्म बजता था वो। ये बात कर रहा हूँ मैं 82 एटी टू की मशाल फ़िल्म की।
जी।
अनिल कपूर भी नए नए आए थे। तो वो अलार्म मैं हर एक घंटे के बाद देखता था कि वो सुबह के छः बजे के नहीं बजे, उठा उठा के ऐसे उसको। सारी रात जागता रहा। फिर मैं साढ़े नौ बजे पहुँच गया सेट के ऊपर, वो आए कुछ साढ़े बारह बजे। और जब दो बजे हमने शूटिंग शुरू की तो मेरे हाथ पैर सब कांप रहे थे, ठंडे हो रहे थे और पसीने आ रहे थे। और मैं ऐसा घूम रहा था। अपनी नर्वसनेस छुपाने के लिए मैं मुस्कुराता घूम रहा था। तो मुझे यश जी ने डांट दिया, बोले, हंस क्यों रहा है तू? मैं कहा, जी नहीं, मैं नहीं। ताकि लोगों को पता ना लगे मैं नर्वस हूँ तो मैं अपनी स्माइल में छुपा रहा था। फिर आके उन्होंने जब इधर हाथ रखा मेरे और उन्होंने कहा कि पंजाबी में कि काका आओ रिहर्सल कर दें। तो मुझे ऐसे लगा कि कुछ पता नहीं सौ, दो सौ किलो कितनों का बोझ मेरे सर पे आया और ये दिल जो है ये धक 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 ऐसा हुआ कि अब छाती फट जाएगी और बाहर जा गिरेगा और मेरी टांगें कांप रही थी। मतलब मैं इतना नर्वस था, इतना कि यार जिसको मैं गॉड मानता हूँ, आज उसके साथ खड़ा हूँ और मुझे एक्टिंग करनी है। तो उन्हें ये बात समझ में आ गई तो उन्होंने मुझे रिलैक्स किया, दो चार रेसलिंग की, बातें की, कर कर आगे आधा पौना घंटा मुझे रिलैक्स किया उन्होंने। उसके बाद हमने की शॉट।
अच्छा, जो आग का दरिया थी वो रिलीज़ क्यों नहीं हुई? क्या वजह थी उसकी?
क्या होता है कि बहुत सारी फ़िल्में ऐसी पड़ी रहती हैं जो रिलीज़ नहीं होती हैं, एक दो नहीं, दस, बीस, पचास, सौ ऐसी फ़िल्में। वो कुछ प्रोड्यूसर के अपने पर्सनल प्रॉब्लम होते हैं, कभी एक्टर्स की डेट्स की वजह से, कभी फाइनेंस की वजह से, या कभी किसी और की। अब क्या प्रॉब्लम तो पता नहीं, जबकि वो पूरी कंप्लीट है, बन के पड़ी हुई है।
हम्म।
उसके बाद बनी हुई को भी आज दस पंद्रह साल हो गए हैं, उसके बाद भी रिलीज़ नहीं हुई है और मुझे लगता है अब कभी नहीं होगी, वो कंप्लीट है।
तो वो उसमें आपका क्या रोल था?
उसमें मैं <laughs> अमरीश पुरी साहब विलन थे, तो उनके जो चमचे कह लो या हंच मैन कह लो, साइड के जो साइड किक्स होते हैं, गुंडे होते हैं, तो उसमें था।
अच्छा।
मुझे तो ये था कि दिलीप साहब की फिल्म में काम करना, इसलिए था मैं। और उसमें थे कुछ सीन वीन, पद्मिनी कोल्हापुरे को मैं ज़बरदस्ती किडनैप करके उठा उठा के लेके आता हूँ, कुछ ऐसा कुछ था, कुछ खास नहीं था।
इतनी सारी फ़िल्में आपने की और कई ज़बानों में भी की हैं, गुजराती में की आपने और
जी, मैंने हिंदी, पंजाबी, गुजराती, मराठी, बंगाली, तेलुगु, भोजपुरी, इंग्लिश, ये तमाम लैंग्वेज में काम किया मैंने।
आप इतने टैलेंटेड और इतनी सारी आपको ज़बानें आती, तो टैलेंट का जो ये ज़ख़ीरा है वो कहाँ से आया? इतनी सारी ज़बानें कैसे आपने एक बार में सीख ली?
ये नहीं, ये ज़िंदगी ने दिया, ये चालीस सालों में इकट्ठा किया मैंने। आपने देखा होगा रोड पे कुछ लोग कचरा उठाते घूमते हैं, उनकी बोरी रखी होती है, वो कुछ मिलता है कचरे में से उठाते हैं, प्लास्टिक उठाते हैं, वो है। तो मैंने भी जहाँ से जो मिला वहाँ से उठाता गया।
दिलीप साहब से कुछ ले लिया, कुछ अमिताभ बच्चन साहब से ले लिया, कुछ धर्म जी से ले लिया, कुछ संजय दत्त से ले लिया। इस तरह से अपनी झोली में इकट्ठे करता हुआ मैं डालता गया और बस उनसे इंस्पिरेशन लेता गया, सीखता गया।
आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है जिसमें आप नहीं हैं?
आ, मेरी फेवरेट फिल्म है गंगा जमुना, दिलीप साहब की। वो मुझे जिस तरह से मैंने कहा कि वो मुझे बेस्ट एक्टर लगते हैं, मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की बेस्ट फिल्म वो है, मतलब उनका काम उसमें बेस्ट है। वैसे मुझे उनकी सारी फिल्में पसंद हैं। मैंने गंगा जमुना कुछ तीस पैंतीस बार देखी है। उनकी मुग़ल आज़म मुझे पसंद है, वो कुछ तीस पैंतीस बार देखी है। उनकी देवदास है, वो कुछ मैंने तीस पैंतीस बार देखी है। तो उनकी बहुत सारी फिल्में हैं जो मैं देखता रहता हूँ, बार बार देखता रहता हूँ और कहीं से भी देख सकता हूँ, इंजॉय करता हूँ, बैठता हूँ।
एज एन ऑडियंस हम लोग एक मूवी को एक बार या बहुत से बहुत दो या तीन बार देख सकते हैं। जैसे आपकी एक फिल्म थी बागबान, वो मैंने तीन बार देखी है। लेकिन आप लोग जो एक ही फिल्म को पैंतीस चालीस बार देखते हैं, तो क्या हर फिल्म में से आपको एक टेक अवे मिलता है कि इस बार ये देखा तो ये सीखा, अगली बार जब देखा तो कुछ और सीखा? जैसे आप दिलीप साहब आपके फेवरेट एक्टर हैं।
हाँ, आप हाँ, आप कोशिश करते रहते हैं। देखिए, आपको जो फिल्म पसंद होती है वो ही आप देखते हैं बार बार, या एक्टर जो पसंद होता है उसको देखते हैं, या जो सीन पसंद होता है उसे देखते हैं। जैसे आपने बागबान का जिक्र किया, तो बागबान का जो आखिरी सीन था जिसमें अमित जी स्पीच देते हैं एंड में खड़े होके, तो वो सीन मैंने कई बार देखा है। हालांकि उस सीन में मैं प्रेजेंट था जब वो स्पीच दे रहे हैं, तो वो सीन में सोचता था ये कि अमिताभ बच्चन कितना बड़ा एक्टर है कि एक टाइम पे खड़ा इतना बोले जा रहा है, सात मिनट तक बोल रहा है नॉन स्टॉप, और कमाल का बोल रहा था।
जी।
तो आप देखते हैं तो फिर सीखते हैं भाई कैसे इमोट करता है ये आदमी, कैसे बात उनकी आपके टच होती है। तो इसका कोई अंत ही नहीं, आप सीखते ही सारी ज़िंदगी सीखते जाइए।
आखिरी सवाल आपसे, जाते जाते आप न्यू जनरेशन को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं न्यू कमर्स को अब ज़्यादा कुछ नहीं, यही कहूँगा कि भाई आपको लगता होगा ये प्रोफेशन आसान है, आसान है नहीं है, बहुत मुश्किल है, बहुत कंपटीशन है। रोज़ पता नहीं कितने हज़ारों लाखों लड़के लड़कियाँ बम्बई आते हैं, कुछ पंजाब से आते हैं, कुछ यूपी से आते हैं, कुछ बिहार से आते हैं, पता नहीं कहाँ से। तो आपको जो मोहल्ले वाले या चार दोस्त बोल देते हैं कि तुम तो शाहरुख खान से बेटर लगते हो, ऐसा है नहीं, बहुत मुश्किल है। There is always somebody better than you in looks, in talent, in body, everything. So it's a very tough line, you have to work very hard. और किसी की बातों सुन के मत आइए, और ज़्यादा टाइम मत, अपने आप को एक छः महीने एक साल दीजिए और उसमें आपको लगता है कि आपका कुछ होता है तो आप वहाँ रुकिए, वरना आप कोई दूसरा काम कीजिए। ज़रूरी नहीं है कि यही काम करना है। आदमी, हर आदमी हर फील्ड में अच्छा नहीं हो सकता, दूसरे फील्ड में हो सकता है आपको ज़्यादा सूट करे, आप ज़्यादा कामयाब हों। तो आप ज़रा ये सोच समझ के आइए। मैं किसी को डरा नहीं रहा हूँ, डिस्करेज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन टफ है, बहुत मुश्किल है, आसान नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। नाजरीन, हम बात कर रहे थे जाने माने अदाकार अवतार गिल जी से। यकीन है कि आज का ये एपिसोड आप सभी को बेहद पसंद आया होगा। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक नई शख्सियत के साथ, इस वादे के साथ कि आप अपना बहुत ख्याल रखेंगे। फ़िलहाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।